हलो एब्रीवन मैं उसंजना और आज मेले के फिर से एक नई रसीपी तो चलिए बनाते हैं तो आज हम बनाएंगे ब्रेट की रसमलाई इसके लिए हमने 10-12 ब्रेट की सलैस लिए है आप ब्राउन वाले भी ब्रेट ले सकते हैं हमने वाइट वाला लिया है अदी काटोरी हमन ज़्यादा भी ले सकते हैं जितना बनाना चाहए हमने कष्टड पावडर लिया है अब एक प्लेट लेंगे एक किलास से हम इसको बीच से कट करेंगे अब देख सकते हैं इसको के अई से कट कर रहे हैं एक कॉटर हो तो आप कटर से हैं हमारे पास नहीं है तश्वेये घ्लास से काट रहे हैं अब देख सकते हैं गिलास की मदब से हम सारे ब्रेट को भी से कट करेंगे अब देख सकते हैं मैं कैसे कट कर रही है आप चाहिए तो बड़े साइच का भी ब्रेट ले सकते हैं तो देखिए हमने इसके साइट वाले जो पॉर्शन है उसको निकाल देती हूं और इसका भी कुछ रेसीपी बन जाएगा तो आप देख सकते हैं मैंने सब को निकाल के रख लिया है पहले से ही अब हम एक पैन में दूद करम करेंगे तो हमने पहले से गयास पर चढ़ा रखा है दूद को और इसको खौलाएंगे हम खौला करके और दा कर देंगे हो जब तक यह घाड़ा हो जाए तब तक उखलाएंगे दूद को परऴी में हम गरम दूद्ध लेंगे अब चाहे तो ठंदा ही उजबी कर सकतें लेकिन मैं तो कहांगी की घरम ही दूद लेजिएगा जादे गरम नह कैसे गोल रही हूं कि बराबर इसको गोल लेंगे कि इधर दूद हम ठंडा थोड़ा सा करेंगे थोड़ी सी हल्दी एट करेंगे हल्दी एट करने से थोड़ा सा इसका कलर चेंज हो जाएगा और देखने में यह खुब सूरत दिखेगा जैसे रस मलाई का कलर दिखता है ना स इसमें थोड़ा-थोड़ा कड़के कश्टट पाउडर एट करेंगे और इसको बराबर चलाते हुए इसको पकाएंगे कुटी वह इलाची हमने एट कर दिया है आप चाहे तो बदाम पिस्ता काजू सब इसमें एट कर सकते हैं जो भी आप चाहें अब इसमें हम दो बड़े चमच चीनी एट करेंगे चीनी आप अपने हिसाब सेट करिएगा जीतना आप मिठा खाना से हैं तो हमने बस दो चमच च कर देंगे अब इसको ठंडा करने के लिए दो मिनट तक छोड़ देंगे और हलका हलका गरम जब रहेगा तब ही हम जो ब्रेट के सलाइस किये थे इसको इसमें एट करेंगे और ये कल्चुर की मदब से देखें मैं इसके उपर यह मैं दूद दाल जो इसके उपर अब ब्रेट जाते हैं कंग गरम हुदू तभी इसमें डालियेगा अब देख सकते हैं मारे यह रस्मलाई बनके रेडिया हो चुकि है खाने खिलिए उमें एक प्लेट में निकाल करके दिखा देते हूं तो मैने एक प्लेट ले लिया है अब हम रस्मलाई आप आपने साप से काजूर पिस्ता किसी से भी सजा सकते हैं ओपर से हम ने थोड़ा सा नारील का बुरादा है तोड़ा से देखने में खुबसूरत दिखेगा कि अब देख सकते हैं हमारी ब्रेट की रस्मलाई बनके रेडी हो चुकिए खाने के लिए और अगर मेरी रेशिपी आप लोग को पसंद आए तो पिर लाइक करें शेयर करें सस्क्राइब करें और अभी तक आप लोगों मेरे चैनल को सस्क्राइब नहीं किया है तो प्लीज जाके सस्क्राइब कर लें अब इस रस्मलाई को आप चाहें तो 5-6 घंटे फ्रीज में रख सकते हैं तो इससे और इसका टेस्ट बढ़ सकते हैं और आप चाहें तो ऐसे भी खा सकते हैं लेकिन फ्रीज में रखने से जादे टेस्टी लगेगा और खाने में बहुत तो आप देख सकते हैं कितना यमी कितना टेस्टी देख रहा है खाने का मन कर रहा है ना थेंक्यू सो मच मेरे वीडियो देखने के लिए